बेशक सभी का किस्मत एक जैसा नहीं होता है, लेकिन एक टैरो कार्ड किस्मत बदलने में सहायक हो सकता है। एक सही मार्गदर्शन हमारे भविष्य को उज्जवल बना सकता है। जानिए ओशो टैरो कार्ड के द्वारा किस्मत कनेक्शन और ओशो टैरो कार्ड के मार्गदर्शन मेरे द्वारा सिर्फ और सिर्फ B C N news channel पर। नमस्कार सारे बीसीएन के दर्शकों को आज का अपना कार्यक्रम महत्व रहने वाला है, क्योंकि आज हम गुड़ी पाड़वा, जो हमारे सनातन धर्म का नया साल माना जाता है, इस बारे में हम आज चर्चा करेंगे। गुड़ी पाड़वा का हमारा हिंदू धर्म के अनुसार, सनातन धर्म के अनुसार महत्व क्या है और इस गुड़ी पाड़वा के राशिगत फल क्या हैं और इस गुड़ी पाड़वा से हमारे ज्योतिष शास्त्र के अनुसार क्या महत्व है, इस बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहली बात, हम गुड़ी पाड़वा के बारे में हमारा धार्मिक उसका उल्लेख क्या है या उसका महत्व क्या है, इस बारे में जानेंगे। देखिए, गुड़ी पाड़वा एक हमारे सनातन धर्म का, हिंदू धर्म का नया साल माना जाता है। यानी हमारे हिंदू कैलेंडर यहाँ से चालू होता है सनातन धर्म का, गुड़ी पाड़वा से। चैत्र मास का शुद्ध प्रतिपदा पक्ष पे यानी तिथि पे, प्रतिपदा तिथि पे अपना गुड़ी पाड़वा मनाया जाता है। हमारे महाराष्ट्र में इसको गुड़ी पाड़वा बोला जाता है, आंध्रा में इसको उगादी बोला जाता है, कर्नाटक में उसको युगादी बोला जाता है और सिंधी कम्युनिटी वाले जो लोग हैं इसको झूलेलाल महाराज का जयंती के रूप में यानी चेटी चंड के रूप में मनाया जाता है। देखो, गुड़ी पाड़वा ऐसे बहुत सारे सालों से, हज़ारों सालों से मनाया जा रहा है हमारे देश में। सबसे पहले गुड़ी पाड़वा का महत्व ऐसा है, जिस दिन भगवान ब्रह्मा ने इस सृष्टि का निर्माण चालू किया उसको गुड़ी बोला, गुड़ी पाड़वा बोला, बोला जाता है। गुड़ी पाड़वा, गुड़ी यानी कैसा ध्वज, पाड़वा यानी हमारा प्रतिपदा, यानी जिस दिन हमारा गुड़ी का दो संकेत सांकेतिक रूप है, मीनिंग है उसका। पहला है गुड़ी यानी सृष्टि का निर्माण, दूसरा गुड़ी का महत्व यानी मीनिंग है उसका महत्व है, अर्थ है ध्वज, यानी विजय का पताका, विजय का ध्वज माना जाता है गुड़ी पाड़वा को। ये हो गया गुड़ी पाड़वा का अपना सनातन धर्म का। दूसरा, गुड़ी पाड़वा में ऐसा माना जाता है कि भगवान राम ने वाली नाम के वानर राज को मारकर उनके छोटे भाई सुग्रीव को किष्किंधा के सिंहासन पर बिठाया। तीसरा मान्यता यह है कि भगवान राम ने रावण को मारकर अयोध्या लौटने को शुरू किया या लौटकर आए, इसके बारे में उल्लेख किया जाता है, गुड़ी पाड़वा मनाया जाता है। और दूसरा इसमें यह भी है भेद कि राजा शालिवाहन नाम का एक राजा थे, उन्होंने हंस हन जहाँ पे एक अपना उनका एक कुटुंब था या उनका डायनेस्टी था, उनको हराकर हन राजा को हराने के लिए राजा शालिवाहन ने क्या किया था, मट्टी का पुतला बना के उस मट्टी के पुतले में जान भरकर उससे उन्होंने सेना निर्मित करके हंस के राजा को उन्होंने हराया था।
जीत हासिल किया था इस दिन। और दूसरा कैसा है, गुड़ी पाड़वा का महत्व कैसा है, हमारे शास्त्र में उत्तरायण का सूरज आता है। उत्तरायण के सूरज में प्रतिपदा पक्ष, चैत्र के प्रतिपदा पक्ष पे ये ऐसा ग्रहों का निर्माण निर्माण होता है, ग्रह सांकेतिक रूप होता है जहाँ पे शुभता, ऐश्वर्य का उसका हमको मिलता है फल, जिसके वजह से हम हमारे महाराष्ट्र में गुड़ी बांधते हैं। गुड़ी में देखिए ये चांदी का या तांबे का लोटा होता है, उसको डंडा देते हैं और उसके ऊपर रेशम का कपड़ा रहता है और उसके ऊपर नीम के पत्ते लगाते हैं, नीम के फूल रहते हैं उसमें, आम के पत्ते लगाते हैं। इसमें कैसा है, जो हमारा तांबे का जो लोटा रखते हैं वो दिखाता है संपूर्णता, वो दिखाता है सृष्टि में परिपूर्णता। जो हम नीम के पत्ते लगाते हैं ये दिखाता है स्वच्छता, आचार विचार में स्वच्छता और सात्विक गुण इंसान को, क्योंकि देखो नीम कड़वा रहता है लेकिन उसका गुण बहुत बड़ा रहता है, वो दवाई का काम करता है। उसी प्रकार से कड़वा होने पर भी जीवन में कड़वापन रहता है, लेकिन किन बहुत सारे सच्चाई ऐसे रहते हैं कड़वे रहते हैं लेकिन अच्छे होते हैं जीवन में, इसको हमने मान के चलना चाहिए। जो आम के पत्ते रहते हैं वो संपन्नता है, ऐश्वर्य है, सुख है और ऐश्वर्य लक्ष्मी का आशीर्वाद है। और जो रेशमी कपड़ा रहता है वो संपन्नता है, सुख सुविधा है, मान सम्मान है और नाम यश कीर्ति है। और जो हम डंडा लगाते हैं उसमें बांस का या जो भी डंडा लगाते हैं गुड़ी में, वो दिखाता है स्थिरता, क्योंकि ये सारा संसार आकर भगवान शंकर के वजह से स्थिर है, जिनको बोलते हैं स्थिर स्थाणु। स्थाणु यानी कैसा है, स्थिरता, पिल्लर। वो पिल्लर के वजह से पूरा सृष्टि का निर्माण खड़ा हुआ है, जिसके वजह से हमको यश ऐश्वर्य कीर्ति मिलता है। ये हो गया गुड़ी पाड़वा का महत्व। तीसरा कैसा है, इस गुड़ी पाड़वा में देखो कैसा होता है, हर गुड़ी पाड़वा का एक संवत्सर रहता है। इस संवत्सर का नाम है, इस संवत्सर इस संवत्सर का नाम है शुभकृत नाम संवत्सर। शुभकृत नाम संवत्सर यानी कैसे, पिछला जो संवत्सर था उसका नाम था प्लव नाम। प्लव यानी खोदना, छेदना या कुछ नया करना या कुछ उसको संघर्ष होना, प्लव बोलते हैं। अभी ये जो संवत्सर है इसका नाम है शुभकृत। शुभकृत यानी शुभ करने वाला, शुभ देने वाला करके नाम बोला जाता है। इस शुभकृत नाम संवत्सर का राजा कौन है? देखो हर संवत्सर का एक राजा, एक मंत्री, एक सस्याधिपति, रसाधिपति, मेघाधिपति होता है। इस संवत्सर का राजा है शनिदेव। और देखो इसमें एक बहुत खास बात बताना चाहूँगा दर्शकों के लिए, रोचक बात है। हमारा ये जो इंग्लिश कैलेंडर है जो जनवरी एक तारीख से चालू होता है, आप देख लेना, एक एक दो हज़ार बाईस को जनवरी शनिवार था, ठीक है। अभी देखो ये हमारा नया संवत्सर है अपना चैत्र, इसका गुड़ी पाड़वा का, इस ये चैत्र का नर, नर ये अपना संवत्सर जो चालू हो रहा है गुड़ी पाड़वा का, ये भी शनिवार के दिन ही चालू हो रहा है। और एक विशेष बात कैसे, इसी गुड़ी पाड़वा के मुहूर्त से ही अपना चैत्र का नवरात्रि भी चालू होता है जो रामनवमी तक का चलता है। लेकिन इसमें कैसा, राजा शनिदेव हैं, ठीक है, शनिदेव राजा होने के नाते क्या होता है इस संवत्सर में? न्यायकर्ता शनिदेव है, धर्म के देवता शनिदेव है, कर्म के देवता शनिदेव शनिदेव हैं। तो शनिदेव हमारे इस धरती को न्याय, मान, सम्मान और जो अधर्म करते हैं उनको दंड देना उनका काम है। शनिदेव इस राजा इस संवत्सर के राजा होने के नाते लोगों को जल्दी कर्मों के फल मिलेंगे और जो अधर्म करेंगे, अत्याचार करेंगे, उनको दंडित करेंगे। दूसरा, शनिदेव आकर अपना राजा है, निरसाधिपति भी हैं, जो जिसके वजह से लोगों में कैसा बहुत ज़्यादा जो भोग विलास करते हैं, जो बहुत ज़्यादा अपना विपरीत करते हैं कोई चीज़ को, उनको कष्ट होने का योग बनता है इस संवत्सर में। बाकी जो न्यायप्रद न्याय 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 संगत चलेंगे, धर्म में चलेंगे, उनको बहुत अच्छा यश कीर्ति मिलने वाला है इस संवत्सर के चलते। और जो संवत्सर इस संवत्सर के राजा शनिदेव होने के नाते तेल के दाम बढ़ेंगे, खाने पीने का हो गया, पेट्रोल का हो गया, डीजल का हो गया, क्रूड ऑयल जो भी है उनके दाम बढ़ेंगे, वो मार्केट बहुत उथल पुथल रहेगा। और लोहे में लोहे के मार्केट में भी उथल पुथल होगा। ये बात अपना राजा संवत्सर के संवत्सर के राजा शनिदेव होने के नाते। और दूसरी बात कैसा है, देखो और एक रोचक बात बताता हूँ मैं। अभी ये संवत्सर के राजा शनिदेव हैं। अभी आप नए साल का इंग्लिश कैलेंडर के हिसाब से ले लो, one one two thousand twenty two का, वो सारा जोड़ लो, वो भी आठ नंबर आता है। यानी नए साल जो इंग्लिश वेस्टर्न साल है, नए साल जो अंग्रेजी साल है, उनके राजा भी शनि हैं उस दिन के। और आज जो संवत्सर है इस दिन के भी राजा शनि हैं, ये संवत्सर के राजा शनि हैं। और एक एक दो दो हज़ार बाईस जोड़ दिया हमने, वो भी आठ नंबर आता, वो भी शनि है। यानी कुल मिला के ये साल शनि प्रधान होने वाला है। और मकर राशि में, स्व राशि में शनि गोचर कर रहे हैं, उसका भी प्रभुत्व ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये साल संवत्सर में राजा शनिदेव होने के नाते लोगों ने शनिदेव की उपासना करना चाहिए, दान धर्म करना चाहिए, पंछियों को पानी पिलाना चाहिए, गाय जो रास्ते में घूमते, जो कुत्ते बाहर रास्ते में धूप काले में घूमते हैं, उनको पानी पिलाना, खाना खिलाना करेंगे तो पुण्य की भागीदार बनेंगे। दूसरा है, देखो इसमें राजा शनिदेव है तो मंत्री गुरु है, बृहस्पति है। मंत्री बृहस्पति होने के नाते क्या होता है, देखो राजा शनिदेव हैं, मंत्री बृहस्पति हैं, तो उससे क्या होता है, मंत्री और राजा में टकराव, या फिर राजा का बोलना एक होता है, राजा यानी कौन, हमारे देश के राजा हो गया, ग्राम के प्रमुख हो गए, कोई संस्था के प्रमुख हो गए, उनके जो नीचे काम वाले हैं उनका बोलना, दोनों अच्छा ही करना चाहते हैं, राजा भी अच्छा करना चाहते हैं, मंत्री भी अच्छा करना चाहते हैं, लेकिन दोनों के बोलने में थोड़ा सा फर्क होने से, थोड़ा भेद होने से टकराव होने का संभावना बनता है। इस टकराव को कम करना या फिर इसको बैलेंस करके चलाना दोनों का कर्तव्य बनता है। और ये राजा सॉरी मंत्री आकर गुरु होने के नाते क्या होता है, कोई ना कोई ऐसे बड़े व्यक्ति हमारे देश के लिए एक लॉस होना या उनका ऐसा मृत्यु का खबर होने का योग बनता है ये साल।
सेनाधिपति आकर इस संवत्सर के बुध भगवान हैं, बुध ग्रह है। बुध ग्रह संवत्सर होने के नाते क्या होता है, इसमें आ, सस जो धान वगैरह उगते हैं उसमें अच्छा उगा उगना होगा, अच्छा खेत खलियान रहेंगे। और उसमें मेधाधिपति मे, मेधाधिपति अर्घ्याधिपति भी अपना बुध होने के नाते क्या होता है, बारिश वगैरह अच्छा होगा। लेकिन कई एक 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 आध जगह पे बहुत कम होना, एक आध जगह पे बहुत ज़्यादा होने का थोड़ा सा इम्बैलेंस होने का योग बनता है। दूसरा है अपने रसाधिपति आते हैं इसमें। रसाधिपति आने के से इस संसार के जो भी जल तत्व को कंट्रोल करने वाले रसाधिपति इस संवत्सर के साल के चंद्रदेव हैं, चंद्रग्रह है। चंद्रग्रह रसाधिपति होने के नाते क्या होता है, जो पेय पदार्थ है, जो बेवरेजेस बोलते हैं या कोल्ड ड्रिंक बोलते हैं या पीने लायक जो चीज़ें हैं, उनमें काफ़ी बढ़ोतरी देखने को मिलेगा, सेल्स में बढ़ोतरी देखने को मिलेगा। और उसमें ज़्यादातर लिक्विड्स के ओर ज़्यादा जाएंगे, लिक्विड डाइट पे ज़्यादा ध्यान देने का योग बनता है लोग। और जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, यानी जो दूध से उत्पादित चीज़ें हैं डेयरी प्रोडक्ट्स, उनमें भी काफ़ी इनकम बढ़ेगा, उनमें भी काफ़ी उसका सेल्स बढ़ेगा, इस साल अच्छा संपन्नता रहेगा। देखो आखिरी में कैसा है, इसका धान्याधिपति बोलते हैं। धान्याधिपति यानी जो धान्य है, अपना धन धन संपदा है, जो भी धान्याधिपति उनको बोलते हैं। जो धान्य है अपने, जैसा अनाज है, उसके अधिपति शुक्रदेव हैं, शुक्राचार्य है। शुक्रदेव अपने इस धान्य में, इस इस संवत्सर में धान्याधिपति होने के नाते अपने जो खेत है वो हरे भरे रहेंगे, धान्य यानी जो अनाज है उत्पत्ति बहुत अच्छा रहेगा, देश में संपन्नता रहेगा। और शुक्र के धान्याधिपति होने के नाते लोग अच्छा खाना अच्छा पीना पसंद करेंगे, अच्छा वेजिटेरियन डाइट पे लोग फोकस करेंगे ये साल। और हो सके जितना डाइट में हेल्थ कॉन्शियस होने का पूरा योग बनता है लोगों का ये साल। और लोगों को अच्छे चीज़ें खाना, अच्छे रुचिकर जो भोजन बनाते हैं, जो अच्छे व्यंजन बेचते हैं बना के रेस्टोरेंट वाले, उनके सेल्स में बहुत सारा बढ़ोतरी, बहुत सारा इजाफा होने का एक संभावना बनता है ये साल। तो दर्शकों, ये था अपना संवत्सर, शुभकृत नाम संवत्सर, अपना गुड़ी पाड़वा से जो चालू होगा, उसका हमारे देश पे, हमारे इस धरती पे क्या उसका फल रहेगा, क्या उसका रिजल्ट रहेगा, उसके बारे में इफेक्ट रहेगा बताया। अभी हम देखते हैं कि ये बारह राशियों, मेष से लेके मीन राशि वालों तक का इस संवत्सर का क्या फल मिलता है, क्या योग मिलता है। देखो, सबसे पहली बात, अभी एक ऐसा समाचार है कि गुरु जो बृहस्पति ग्रह हैं, ये अप्रैल के तेरह तारीख को कुंभ राशि छोड़कर मीन राशि में आएंगे। मीन राशि में जब गुरु बृहस्पति एंटर करेंगे, आएंगे, तो मीन राशि वालों के लिए अच्छा है। देखो, मैं हर राशि के बारे में अभी व्यवस्थित बताऊंगा। पहली बात, मेष राशि के लिए ये जो साल है अच्छा रहेगा, शुभकारी बनेंगे, शुभ कार्यों के लिए खर्चे होंगे, यात्रा बहुत करेंगे, तीर्थ यात्रा होगा, माता पिता का सेवा करने मिलेगा। और जो मेष राशि वाले थोड़ा कुछ नया घर, नया गाड़ी लेने का सोच रहे हैं, ये साल अवश्य लेंगे, अच्छा चीज़ मिलेगा, संपन्नता रहेगा उनके जीवन में। दूसरा है वृषभ राशि। देखिए, वृषभ राशि वाले के लिए ये साल बहुत अच्छा रहने वाला है, प्रमोशन मिलेगा, नए दोस्त बनेंगे, दुकानदार या बिजनेस करने वाले जो खास करके कॉस्मेटिक्स और फैब्रिक्स में जो काम करते हैं, कपड़ों के और कॉस्मेटिक्स काम करते हैं, उन वृषभ राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, नए दोस्त मिलेंगे। जिन वृषभ राशि वाले शादी के लिए या शादी के लिए लड़की ढूंढ रहे हैं या लड़के लड़कियों जो कन्या वर के लिए ढूंढ रहे हैं, उनके लिए अच्छा रिश्ता मिलने का योग है वृषभ राशि वालों के लिए। मिथुन राशि, देखो मिथुन राशि वालों को थोड़ा सा तकलीफ वाला समय चल रहा है, परेशानी वाला समय चल रहा है, उनको स्वास्थ्य ठीक नहीं है, पैसे पाने का बंदोबस्त ठीक नहीं है, काम का सही नहीं चल रहा, घर में तनाव बना रहता है। तो मिथुन राशि वालों के लिए ये साल थोड़ा सा इसमें थोड़ा कमी होगा, थोड़ा सा अभी बीच में एक चार महीने अप्रैल से लेके जुलाई तक का मिथुन राशि के लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। उसके बाद थोड़ा सा फिर से साल भर थोड़ा सा शनि फिर से वक्री आकर मकर राशि में आने से फिर से शनि का ढैया का उनको इफेक्ट हो सकता है, उसका परिणाम मिल सकता है। तो उसके चलते शनिदेव की कृपा, शनिदेव कृपा के लिए हनुमान चालीसा पढ़े, हनुमान जी के मंदिर जाए और शनिदेव के मंदिर में जाके सरसों का तेल का दिया जलाएंगे तो बहुत फलदायी रहेगा उनके लिए। अगला है अपना कर्क राशि। देखिए, कर्क राशि वालों के लिए इस गुड़ी पड़वा में अपना मुहूर्त शनि सप्तम में रहना, उसके साथ मंगल रहना, ये दिखाता है कि पार्टनरशिप्स में प्रॉब्लम्स हो सकता है, पति पत्नी में टकराव हो सकता है, कामकाज अवश्य बढ़ेगा और कामकाज में नया आयाम भी दिखेंगे इनको, उनका will power बहुत ज़ोरदार रहेगा। और जिन कर्क राशि वालों के लिए शादी वगैरह जो सोच रहे हैं ये साल होने का योग बनता है। जिन कर्क राशि वालों को संतान का योग देख रहे हैं उनको संतान भी बनने का योग बनता है ये साल, ठीक है। अगला है अपना सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए देखिए ये साल मिला जुला रहेगा, थोड़ा सा यात्रा में कठिनाई होगा, उनको परेशानी होगा। और इसमें ये एक अच्छा ये रहेगा कि जिनको समझो बहुत पुराना केस चल रहा है, पुराना जिनको कुछ पैसा मिलना है या पुराना जो बहुत पुराना पूछते नहीं उनको कुछ प्रॉपर्टी वगैरह मिलना है, संपत्ति वगैरह मिलना है, तो वो मिलने के योग बनते सिंह राशि वालों को। बाकी थोड़ा सा काम काज में वगैरह थोड़ा सा स्लैक देखा जाए, थोड़ा कमी रहेगा, पैसे पानी में भी उतना कुछ खास नहीं रह पाएगा। कुल मिला के यात्रा करने के लिए सिंह राशि वालों को थोड़ा सोच समझ के यात्रा करे तो बेहतर है, स्वास्थ्य के ऊपर ध्यान दे। लेकिन एक एग्रीगेट पूरा दिखा जाए सिंह राशि वालों के लिए ये एवरेज रहेगा साल, बहुत अच्छा भी नहीं रहेगा, बहुत बुरा भी नहीं रहेगा।
अगला है कन्या राशि। देखो कन्या राशि वालों के लिए पिछला साल जो गया उतना खास नहीं रहा, पिछला डेढ़ साल। अभी ये साल आने वाला अप्रैल के बाद जो अप्रैल से जो महीना आएगा वो बहुत अच्छा रहेगा कन्या राशि वालों के लिए। जिनकी शादी होनी है उनकी शादी हो सकती है, संतान प्राप्ति का जिनको योग देख रहे हैं उनको संतान प्राप्ति का योग बन सकता है। और पार्टनरशिप्स नए बनेंगे, नया भूमि नया मकान खरीदने का योग बनता है कन्या राशि वालों को। और आ, पेट संबंधी समस्या जिनको है उनको बढ़ सकता है, कृपया ध्यान दें। घुटने में जिनको प्रॉब्लम उनको घुटने का दर्द बढ़ सकता है कन्या राशि वालों को। गाड़ी सोच समझ के चलाएं। और ख़ास करके जिनके बच्चे हैं या जो पढ़ाई विद्यार्थी करने वाले संन्यास सॉरी जो बच्चे विद्यार्थी हैं उनको कन्या राशि वालों को थोड़ा सा अपना पढ़ाई पे ध्यान देना जरूरी है। पेट संबंधी समस्या जिनको खाने पीने की ध्यान देना जरूरी है। अगला है अपना तुला राशि। देखो तुला राशि वालों के लिए अपना ये संवत्सर अच्छा रहेगा, कामकाज में अच्छा रहेगा, भूमि मकान का योग बनता है। थोड़ा सा ढैया के चलते कामकाज में मंदी, पैसे में मंदी और परिवार में थोड़ा सा परेशानी हो सकता है तुला राशि वालों को। खास करके पति पत्नी के बीच में टकराव होने नहीं जैस नहीं होने जैसा देखने लेना चाहिए तुला राशि वाले दोनों, ठीक है। अगला है अपना वृश्चिक राशि। देखो वृश्चिक राशि वाले समय अच्छा रहेगा, नया भूमि नया मकान खरीदने का योग बनता है, नया लीडरशिप यानी नया नेतृत्व करने का योग बनता है। और वृश्चिक राशि वालों को नए वस्त्र नए कुछ काम शुरू करने का योग बनता है। पुत्र और संतान से बहुत अच्छा खुशखबरी मिलने का योग बनता है। शत्रुता बढ़ने का योग बनेगा, कृपया शत्रुता न बढ़ाएं, लिटिगेशन से बचे, कोर्ट केस कचहरी से दूर रहें, नहीं तो वो थोड़ा सा लंबा उनको खींचने का योग बनता है अपना कोर्ट केस के अंदर। और नेतृत्व करने का योग बनता है। नेतृत्व कृपया आराम से करें, ज़्यादा अपना एंथुजियाज्म, ज़्यादा एक्साइटेड होकर नेतृत्व करने का आपको अगर होता है ऐसा तो उससे आपको कष्ट पहुंचने का योग बनता है। अगला है अपना धनुराशि। देखो धनुराशि वालों को साढ़े साती चल रहा है पिछले सात साल से, तो अभी ये अंतिम पड़ाव है, दुख के दिन मिटने वाले हैं, अच्छे दिन आने वाले हैं आपको। धनुराशि वालों को पैसे पाने का बंदोबस्त अच्छा रहेगा ये साल, नया काम चालू होगा, नया कुछ प्रॉपर्टी लेने का योग बनता है। संतान पक्ष के वजह से कष्ट होने का योग बनता है, संतान जिद्दी बनेगा, बात नहीं सुनेगा, तो इन चीज़ों को थोड़ा समझा के उनको थोड़ा आराम से थोड़ा सा काउंसलिंग करते लेंगे बच्चों को तो अच्छा रहेगा, ठीक है। और दूसरा कैसा है, धनु राशि वालों को खास करके अपने वाणी पे संयम रखना जरूरी है साल। अगला है अपना मकर राशि। देखो मकर राशि वालों को भी साढ़े साती चल रहा है, हालांकि ये बीच का गोचर उनको है, पिछले तीन साढ़े चार साल से वो बहुत चार साढ़े चार साल से बहुत कष्ट भुगत चुके हैं धनु राशि वाले, सॉरी मकर राशि वाले भी। मकर राशि वालों को ये साल थोड़ा सा पति पत्नी को पति पत्नी के संबंधों में कड़वाहट दिखना, घुटनों में दर्द होना, पार्टनरशिप्स में कमी होना, ये रहेगा। लेकिन पैसे पाने का बंदोबस्त अच्छा रहेगा, आवक अच्छा रहेगा धनु राशि वालों के लिए। और अपने बड़े भाई छोटे भाई से उनको ज़्यादा मदद मिलने का योग बन, मकर राशि वालों के बड़े भाई छोटे भाई से अपने को मदद मिलने का योग बनता है मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वाले ये साल थोड़ा सा अपने माता के स्वास्थ्य पे ध्यान देना जरूरी है। थोड़ा सा प्रॉपर्टी संबंधित इशू रहेगा तो उस पर ध्यान देना जरूरी, नहीं तो अगर वो उस इशू पे हम लोग ध्यान नहीं देंगे मकर राशि वाले तो मामला बिगड़ सकता है। अगला है अपना वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए ये साल मिला जुला रहेगा। साढ़े सात ही चल ही रहा है उनको, बाकी अनाप शनाप खर्चे तो लगे उनके पीछे, पैसे का जुगाड़ नहीं हो पा रहा, पैसे का एक बराबर बंदोबस्त नहीं हो पा रहा, टाइम पे आता तो पैसे लेट से आता, टाइम पे नहीं आता। लेकिन ये साल अच्छा रहेगा। ये संवत्सर के राजा शनिदेव हैं, मंत्री गुरु होने के नाते ये संवत्सर में कुंभ राशि वालों को पैसे का फायदा होगा। जिनकी शादी नहीं उनकी शादी होगी, घर में शुभ कार्य होगा, शुभ समाचार मिलने के पूरे योग बनते हैं कुंभ राशि वालों को। और कुंभ राशि वालों को ये साल थोड़ा सा ड्राइविंग बहुत केयरफुली करना चाहिए, एक्सीडेंट्स होना, चोट चोट चपेट लगने का योग बनता है। आखिर में अपना है मीन राशि। देखो मीन राशि में ही चंद्र का गोचर है गुड़ी पाड़वा के दिन, और मीन राशि के अंदर सूरज, चंद्र और बुध का योग है, जिसके वजह से इनका बुद्धि चातुर्य बहुत जोरदार रहेगा। अच्छा सोचेंगे, अच्छा करने का कोशिश करेंगे, लेकिन थोड़ा सा टेंशन ज़्यादा लेने का योग बनता है। टेंशन बिना वजह लेंगे तो आप जो मकाम पाना चाहते हैं वो आप खो बैठेंगे। दूसरा इसमें ऐसा है कि अपने जो दोस्त है मीन राशि वाले के जो दिन के दोस्त है उनसे काफ़ी फ़ायदा रहेगा, धनागम अच्छा रहेगा, यानी धन संपत्ति अच्छा मिलेगा, आवक अच्छा रहेगा, व्यापार में नया आयाम देखने को मिलेगा, ठीक है। और पेट संबंधी समस्या रहेगा। थोड़ा सा मीन राशि वालों पे कैसा है, सोच समझ के बोलना जरूरी है, और बिना सोचे समझे कुछ बोल दिया तो इनके ऊपर अपवाद बोलना, अपवाद इन पे चढ़ना, झूठे इल्ज़ाम लगने का योग बनता है। तो बिना सोचे समझे कुछ बोले नहीं, अपने वाणी पे संयम रखे, अंकुश रखे तो सब अच्छा रहेगा। तो दर्शकों ये रहा अपने बारह राशियों के लिए अपना इस गुड़ी पड़वा संवत्सर शुभकृत नाम संवत्सर का फलाफल आपको दो हज़ार बाईस के लिए मैंने बताया है। बाकी मैंने इतना ही बोलूँगा, देखो इस संवत्सर के राजा है शनिदेव, तो शनिदेव इस संवत्सर के राजा होने के नाते मैं सब दर्शकों से एक विनम्र एक विनम्र विनती करूँगा कि ये संवत्सर में, ये साल में सब दर्शक जो भी धार्मिक हैं या चलना चाहते हैं वो शनिदेव का पूरे मन से, पूरे पूरे मन से भक्ति करें, उनके मंदिर जाएं, कुत्तों को रोटी खिलाएं, गाय को रोटी खिलाएं और चींटियों को आटा और शक्कर मिला के डालें, तो ये साल सारे राशि वालों के लिए बहुत अच्छा होगा, क्योंकि इस राशि के राजा ही संवत्सर है। और हनुमान जी का कृपा पाने के लिए हनुमान जी का पूजा करें, शनिदेव का जाप करें, हनुमान चालीसा पढ़े, तो जो लोग हनुमान जी का पूजा करते हैं, पाठ करते हैं, उनको शनिदेव ऐसे ही कृपा करेंगे। तो ये था दर्शकों आज के गुड़ी पाड़वा का विशेष कार्यक्रम। धन्यवाद, नमस्कार।
जय श्री राम। बेशक सभी का किस्मत एक जैसा नहीं होता है, लेकिन एक टैरो कार्ड किस्मत बदलने में सहायक हो सकता है। एक सही मार्गदर्शन हमारे भविष्य को उज्जवल बना सकता है। जानिए ओशो टैरो कार्ड के द्वारा किस्मत कनेक्शन और ओशो टैरो कार्ड के मार्गदर्शन मेरे द्वारा सिर्फ और सिर्फ B C N news channel पर।